हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का rajsthan history official YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज हम जो लेकर आए हैं वो है खनिज से संबंधित जो पिछले जो है कुछ वर्षों में जो एग्जाम में पूछे जा रहे क्वेश्चन हैं, उन क्वेश्चनों को जो मैंने जो है आप लोगों के लिए सर्च करके ये जो वीडियो बना रहा हूँ। तो प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखते रहिए ताकि जो है आपका, अगर आपने जो है खनिज पढ़ रखा है तो उसका रिवीजन भी हो जाएगा और आपको पता भी चल जाएगा कि कौन से जो है क्वेश्चन खनिजों में से पूछे जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ध्यान रखना, इसने पूछा था कि चांदमारी जो है क्यों प्रसिद्ध है, तो ये जो है तांबा खनिज के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद जो है मोरिजा, तो ये लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। क्यों प्रसिद्ध है? लौह अयस्क के लिए। अच्छा, उसके बाद इसने पूछा कि राजस्थान में जो लिग्नाइट कोयला उत्पादन के क्षेत्र कौन से हैं, तो ये कपूरडी और बरसिंह सर है। अच्छा, ये भी आप ध्यान रखने वाले हैं। अच्छा, उसके बाद है रामपुरा अगुचा, दोनों है वो सीसा जस्ता खनिज के लिए प्रसिद्ध है, तो याद रख लो। हाँ रख लिया गुरुजी, तो कोई बात को नहीं। आगे बात करा जनकपुरा और जो है सरवाड़ खाने, तो ध्यान रखना ये जो है किस खनिज के लिए जानी जाती है, तो ये तांबड़ा खनिज। अच्छा, वो तांबड़ा खनिज वो भी याद रख लिया। उसके बाद आगे बात करते हैं डेगाना है वो किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है। अच्छा, कौन सा डेगाना, तो ये डेगाना है वो क्यों प्रसिद्ध है, तो यहाँ जो है टंगस्टन के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। तो ध्यान रखना ये सिर्फ और सिर्फ खनिजों से जो है मैंने जो एकत्रित किए हैं क्वेश्चन आप लोगों के लिए जो पूछे जा रहे हैं और पूछे गए हैं, तो ये आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद जो है बांदर सिंदरी बेरिलियम, ये भी जो है खनिज के लिए प्रसिद्ध है। जो बांदर सिंदरी है वो बेरिलियम खनिज के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये हुआ कि बाबरमल खान है वो गुलाबी संगमरमर के लिए प्रसिद्ध है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे कौन सी खान, बाबरमल। तो उसके बाद कुराड़िया, क्या कुराड़िया खान है वो क्यों प्रसिद्ध है, तो ये यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। अच्छा, उसके बाद ध्यान रखना जो राजमहल के खाने हैं वो तांबड़ा खनिज के लिए प्रसिद्ध है। क्यों प्रसिद्ध है राजमहल के खाने, तो ए तांबड़ा खनिज के लिए, तो ध्यान रख लेता आप लोग। आगे बात करें बीकानेर की, पलाना खाने हैं वो लिग्नाइट कोयला के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ से जो क्वेश्चन मैंने जो है नहीं लिए, सिर्फ आंसर लिए हैं। आपसे ये पूछा जाएगा कि जो पलाना खाने हैं वो कहाँ पर स्थित है और किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है, तो ये लिग्नाइट कोयले के लिए प्रसिद्ध है और बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में। अच्छा, उसके बाद टोंक जिले का जो राजमहल क्षेत्र है वो अजमेर जिले का सरवाड़ क्षेत्र है वो किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, तो ये तांबड़ा खनिज के लिए प्रसिद्ध है। अच्छा, ये भी आप ध्यान रख लेंगे, तो हाँ रख लें। बात करना लीलावाणी की, काला खूंटा खनिज क्षेत्र है वो किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है, तो ये मैंगनीज खनिज के लिए, तो ध्यान रखोला। वही बात करते हैं जास्पर, तांबड़ा, पन्ना, बुल स्टोनाइट आदि खनिजों में राजस्थान का जो देश में कौन सा अधिकार है, तो ये एकाधिपत्य है। अच्छा, उसके बाद देख लेते हैं जगपुरा, आनंदपुरा, ये भूकिया क्षेत्र जो है किस खनन भंडार के लिए प्रसिद्ध है, तो ये सोना के लिए, अच्छा गोल्ड के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद बात करते हैं झामर कोटड़ा, ये कोटड़ा तो आप सबको पता होगा कौन सा कोटड़ा, झामर कोटड़ा खनिज क्षेत्र है वो क्यों प्रसिद्ध है, तो ये रॉक फास्फेट खनिज के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है।
अच्छा, उसके बाद जो है जामसर खनिज क्षेत्र है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो वो जिप्सम के लिए प्रसिद्ध है। अच्छा, वो भी ध्यान रखिए, जिप्सम के लिए प्रसिद्ध है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सारे के सारे ये क्वेश्चन है वो रिपीटेड क्वेश्चन है और इसलिए मैंने जो है ये वीडियो बना रहा हूँ और मेरा कोई मोटिव नहीं है व्यूज़ पाने का। सिर्फ जो है आप, आप किसी भी एग्जाम में उठा कर देख लो, आपको जो है खनिजों से संबंधित ये क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। वहीं बात कर लेते हैं टिक्की गढ़बोर खनिज क्षेत्र है, वो ध्यान रखना पन्ना खनिज के लिए प्रसिद्ध है। कौन सी खनिज के लिए? पन्ना खनिज के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। अच्छा, उसके बाद बात करते कोलिहा भगोनी खनिज क्षेत्र है, ये ध्यान रखना क्यों प्रसिद्ध है? तो ये तांबा खनिज के लिए प्रसिद्ध है। अच्छा, उसके बाद बात कर लेते हैं गुड्डा किशोरीदास। कौन सा किशोरीदास? गुड्डा किशोरीदास चौथ का बरवाड़ा खनिज क्षेत्र है, वो किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये सीसा और जस्ता। ध्यान रख लियो, हाँ रख लिया गुरु जी, इतना तो क्यों को रख लिया, तो याद रख लिया। बात कर लेते हैं आगूचा गुलाबपुरा क्षेत्र है वो किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो ये अभ्रक खनिज के लिए काफ़ी प्रसिद्ध माने जाते हैं। अच्छा, उसके बाद बात करते हैं खोदरीबा। कौन सा दरीबा? खोदरीबा खनिज क्षेत्र है वो तांबा खनिज के लिए प्रसिद्ध है, काफ़ी प्रसिद्ध है, बहुत प्रसिद्ध है। तो खोदरीबा की ध्यान रखिए, बहुत प्रसिद्ध है। बात कर लेते हैं राजस्थान में पाइराइट के विशाल भंडार कहाँ खोजे गए हैं? अच्छा, ये सीकर डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पर? सीकर डिस्ट्रिक्ट में। ये राजस्थान का हाईटेक सीकर, अच्छा हाईटेक सिटी के रूप में भी सीकर को जानते हैं हम, तो ये जो है सीकर डिस्ट्रिक्ट में यह निकलती है। वही बात कर ले केसर तेसर कोयला और जो गैस खाने हैं वो किस जिले में है? तो ये बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में है। अच्छा, उसके बाद बात कर लेते हैं तनोट कोयला और जो है गैस खाने, तो ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये भी जैसलमेर में। अच्छा, वीडियो पसंद आ रही है थोड़ा बहुत भी तो प्लीज़ लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस कर दो। ये तीनों बातें रोज़ की बतानी पड़ेगी थाने, अब भी कर दो आप लोग। उसके बाद अच्छा, उसके बाद भी आपको कुछ करना पड़ेगा, टेलीग्राम है ना, टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा। और अच्छा, इंगी लिंक कट मिली गुरुजी, तो इंगी लिंक थाने डिस्क्रिप्शन में मिल जी। और अगर थाने कोई कन्फ्यूज़न है कि हाँ किसी किताब लेवा किसी नहीं लेवा, राजस्थान में बीएसटीसी के लिए अलग ले रहे हो, Rajasthan police के लिए अलग ले रहे हो, तो मैंने यहाँ पर जो आप लोगों के लिए कुछ बुकें हैं वो भी सजेस्ट की है, जिसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो प्लीज़ एक बार चेक इन जरूर कीजिएगा। और राजस्थान जिला दर्शन भी आप पढ़ सको, तैंतीस जिलों को संपूर्ण अध्ययन राजस्थान जिला दर्शन की प्ले लिस्ट मिल जाएगी इन चैनल पर। अब बात करें कोयला की, कपूरी कोयला गैस की खाने, तो अच्छा एक है तो ये बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में। उसके बाद माता सुख, कौन सा सुख? माता सुख कोयला गैस खाने, अच्छा ये कट है तो ये नागौर डिस्ट्रिक्ट में। वहीं बात कर लेते हैं सिरोही का वल्दा क्षेत्र है वो किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? कौन सा क्षेत्र है? सिरोही का वल्दा क्षेत्र, तो वो ध्यान रखिए टंगस्टन के लिए प्रसिद्ध है, ध्यान रख लियो नहीं, हाँ रख लिया। बात करें सर्वाधिक क्षेत्र में नमक बनाने का कार्य कहाँ होता है? अच्छा, ये सांभर और डीडवाना में होता है, ध्यान रखना। सर्वाधिक जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से यहाँ पर जो है नमक उत्पादित किया जाता है, तो ध्यान रखना। और डीडवाना में जो नमक बनाते हैं उसे जो क्या बोलते हैं? अच्छा वो माल मोरडी जो है विधि से जो है नमक बनाते हैं और यहाँ पर जो संस्थाएं हैं उनको देवल कहते हैं। ये सब बातें थाने ध्यान है, बहुत पढ़ो थे। बात करा चप्पा गुड्डा खनिज क्षेत्र जो है बेरिलियम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा गुड्डा? अच्छा चंपा गुंडा एक खनिज को नाम है, खनिज क्षेत्र है वो बेरिलियम उत्पादन के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। अच्छा चंपा गुंडा क्षेत्र है नहीं, वो बेरिलियम के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। तो थोड़ा बहुत रिवीजन भी हो जाए साथ साथ। वहीं बात कर लेते हैं राजस्थान का कौन सा जिला है वो फेल्सपार का अधिकतम उत्पादन करता है, तो वो अजमेर करे गुरुजी, तो वो भी याद रख लिया। बात करें भारत में सीमेंट के उत्पादन में राजस्थान का कौन सा स्थान है, तो दूसरो स्थान है। किसो स्थान है? सेकंड, सेकंड नंबर आवा आमनो राजस्थान। बात करा राजस्थान के कौन से जिलों में बेटोनाइट के महत्वपूर्ण भंडार मिले हैं, तो कहाँ मिले हैं भाई बताओ? बीकानेर में, बाड़मेर में, सवाई माधोपुर, इन जिलों में कौन सा नाइट मिला है? बेंटोनाइट। मैं तो एक ही नाइट जाना गुरुजी, गुड नाइट नहीं, वो बेंटोनाइट है। बात करें हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का मुख्यालय किस शहर में है, तो उदयपुर डिस्ट्रिक्ट में। कौन से पुर में है? उदयपुर में। क्या है? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का हेड क्वार्टर है भाईडो। बात करें मांडो की पाल क्यों प्रसिद्ध है? अच्छा क्यों प्रसिद्ध है मांडो की पाल? माने के ठा तो ध्यान रखिए अठे फ्लोराइड को उत्पादन हुआ है, ई खातर प्रसिद्ध है। अच्छा वही बात कर लेते हैं राजस्थान के किस भाग में गिरल लिग्नाइट खाने पाई जाती है? कौन से भाग में पाई जाती है भाई? पश्चिम भाग में, जहाँ पर अधिकतर जो है मरुस्थल पाया जाता है राजस्थान का। अच्छा वो भी ध्यान रख लिया, रख लिया। बात करें वर्तमान हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का पूर्ववर्ती नाम क्या था, तो ये मेटल कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। क्या था? Metal corporation of India. अच्छा बात करें राजस्थान में मकराना क्षेत्र है वो किस लिए प्रसिद्ध है, तो मकराना था ध्यान है संगमरमर के लिए प्रसिद्ध है और ताजमहल भी यहीं के जो संगमरमर से बना है। बात कर लेते हैं राजस्थान के भिवाड़ी के निकट स्थित जो है कहरानी किसके लिए प्रसिद्ध है? अच्छा कहरानी ये क्षेत्र का नाम है, ध्यान रखिए। और ये जो Saint Gobain glass factory France की इकाई यहाँ पर जो है स्थापना हुई थी, जो है सेंट गोबेन जो ग्लास फैक्ट्री है ये फ्रांस की, और यहाँ पर जो है स्थापित की गई, इसलिए जो है राजस्थान के भिवाड़ी में ये जो क्षेत्र है कहरानी ये काफ़ी प्रसिद्ध है, भिवाड़ी के निकट है ये। वही बात कर ले राजस्थान से जो चूना और चूना पत्थर का जो है आयात करने वाला राज्य, तो ये जो है गुजरात और महाराष्ट्र से चूना पत्थर का आयात होता है। अच्छा बात कर लेते हैं भारत में तांबे के उत्पादन में राजस्थान की हिस्सेदारी कितनी है भाई, तो कितनी है बताओ, तो तैंतीस, ध्यान रखिए कितनी है, तैंतीस परसेंट है राजस्थान की हिस्सेदारी तांबा उत्पादन में। अच्छा बात करें करौली जिला का, कौन सा जिला, करौली जिला वो जो है किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, तो करौली में लाल पत्थर बहुत है, वो ध्यान रख लिया आप लोग। बात कर लेते हैं राजस्थान में जावर क्षेत्र है वो किस खनिज के लिए जाना जाता है, तो जिंक के लिए जाना जाता है। कौन से किंकली, जिंक, जिंक। बात कर लेते हैं राजस्थान में संगमरमर का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है, तो कहाँ होता है भाई, संगमरमर राजस्थान में सर्वाधिक जो है राजसमंद में होता है, लेकिन जो मकराना का बेस्ट माना जाता है राजस्थान में। अच्छा राजस्थान का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग कौन सा है, तो वो तो थाने ही ध्यान है, सूती उद्योग है, और पहला क्या करता ये वस्त्री का आता था, और ये जो है पुराना संगठित उद्योग माना जाता है। बात कर लेते हैं राजस्थान का घिया पत्थर उत्पादन में कौन सा स्थान है, तो घिया पत्थर है वो फर्स्ट आता है राजस्थान। अच्छा राजस्थान के प्रमुख अभ्रक उत्पादक जिले कौन से हैं, तो अजमेर, भीलवाड़ा, जयपुर। ये ध्यान रख लिया, ए बी जे ए बी जे। अच्छा कोई लिंक का बनी नहीं, याद रख ले अजमेर, भीलवाड़ा, जयपुर। भारत का दूसरा सबसे बड़ा खनिज उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राजस्थान है। अच्छा पहले तो झारखंड होना चाहिए शायद तक, बाकी थे कमेंट करके बताया। बात करें दिल्ली के लाल किला के लिए जो है लाल पत्थर कहाँ से आया? तो ये धौलपुर जिले से आया था, ध्यान रखियो आप लोग। दिल्ली को लाल किला भी राजस्थान की देन है, ताजमहल भी राजस्थान की देन है, तो बहुत राजस्थान से बहुत कुछ हो जाता है। बात कर लेते हैं राजस्थान का मैनचेस्टर किस जिले को कहा जाता है? तो ये भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट को। तो ये सारे मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स वीडियो को अभी लाइक कर दो यार, कर दो कर दो अभी कर दो, क्योंकि बहुत मैं मेहनत कर रहा हूँ। उदयपुर तथा भीलवाड़ा जिले में मिलने वाले खनिज कौन से हैं? तो सीसा, जस्ता, तांबा और चांदी। अच्छा सीसा, जस्ता, तांबा और चांदी। राजस्थान का स्टील ग्रेड चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध है, ध्यान रखना है। राजस्थान का स्टील ग्रेड है वो किसके लिए प्रसिद्ध? चूना पत्थर के लिए। और ये जिला कौन सा है? तो ये जो जिला जैसलमेर है। अच्छा सीकर में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले खनिज कौन सा है? सीकर में पूछ ले तो ये कैल्साइट है। अच्छा कैल्साइट सीकर में बहुत है। संसद भवन के निर्माण में कौन सा पत्थर यूज हुआ था? करौली का लाल पत्थर। तो वो देख लो, सारी चीज़ें राजस्थान में निकली है। बात करें राजस्थान में शीशे की सबसे बड़ी खान कौन सी है? तो जावर उदयपुर में महाराणा लाखा के समय निकली और थान ध्यान है वो बात। राजस्थान का झुंझुनू जिला किस धातु के लिए प्रसिद्ध है? तो वो तांबा धातु के लिए प्रसिद्ध है, ध्यान रखिए। बात करें जस्ता अयस्क की खान किस जिले में स्थित है? तो उदयपुर जिले में। अच्छा बात करें राजस्थान के किस जिले में टंगस्टन पाया जाता है? तो नागौर जिले में, वो भी ध्यान रख लिया। बात करें संगमरमर की सबसे बड़ी जो मंडी कहाँ लगती है? तो ये किशनगढ़ अजमेर में लगती है। अच्छा किशनगढ़ कृष्ण सिंह ने बसाया था, ये सब पता है आपको। राजस्थान के जो है नाथरा के पाल क्षेत्र में कौन सा जो है खनिज पाया जाता है? तो लो अयस्क पाया जाता है। अच्छा गोठ मांगलोद जो जिप्सम भंडार और खदानों के लिए प्रसिद्ध है किस जिले में है? तो ये नागौर जिले में, गोठ मांगलोद भीलवाड़ा में नहीं करेंगे आप। अच्छा राजस्थान में खनिज तेल का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला क्षेत्र कौन सा है? तो मंगला। अच्छा राजस्थान में तेल रिफाइनरी कौन से जिले में लगाई जा रही है? तो बाड़मेर में। अच्छा आगे बात करें राजस्थान राज्य के पुनर्गठन से पूर्व सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ चौंतीस में सामग्री की प्राप्ति का स्थान कौन सा है? तो परबतसर तहसील का जो है कुराड़ा गांव। अच्छा राजस्थान राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर की स्थापना चित्तौड़गढ़ के कपासन में की गई है। राज ध्यान रखना राजस्थान जो राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर है इसकी स्थापना चित्तौड़गढ़ के कपासन में की गई है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। अच्छा आगे है तेल और प्राकृतिक गैस जो है विशाल मात्रा में कहाँ से मिलता है? तो ये जैसलमेर से मिलता है। अच्छा बात करें मैंगनीज बहुतायत मात्रा में पाया जाता है तो बांसवाड़ा और उदयपुर जिलों में। अच्छा बात करें राजस्थान का घुमाने वाला क्षेत्र है वो किस कारण चर्चित है? तो पेट्रोलियम और जो प्राकृतिक गैस उत्पादन के लिए। आगे देख लें तो Chambal fertilisers and chemical industries कहाँ है? तो ये गड्ढे पान में। अच्छा अगला क्वेश्चन है हमारा, राजस्थान में सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौसठ में वनस्पति घी उद्योग स्थापित किया गया था तो भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, वो भी ध्यान रखा। आगे है गुड़ मालानी तहसील किस जिले में स्थित है जहाँ एनर्जी कंपनी से जो है कच्चे तेल का जो विशाल भंडार ढूंढ कर निकाला है? तो बाड़मेर जिले में। अच्छा बात करें रॉक फास्फेट राजस्थान के किन जिलों में पाया जाता है? तो ये जैसलमेर, उदयपुर और बांसवाड़ा जिलों में। आगे है राजस्थान में किस स्थान पर जो है हज़ार, दस हज़ार, तीस हज़ार टन की क्षमता वाला तांबा गलाने का क्षेत्र पाया जाता है तो ये खेतड़ी क्षेत्र में। अच्छा, विश्व का सर्वश्रेष्ठ लिग्नाइट कहाँ पाया जाता है? तो पल्लाना में। आगे बात करें भाग्यम और मंगला किस जिले में स्थित है? तो बाड़मेर में, कुओं के नाम है, ध्यान रखना। बात कर लेते हैं संगमरमर की मूर्तियां राजस्थान में कहाँ बनती है? तो जयपुर जिले में बनती है। वहीं अगला हमारा क्वेश्चन है, कौन सा खनिज पत्थर है जो राजस्थान में सर्वाधिक कुल विक्रय जो है मूल्य अर्जित करता है? तो संगमरमर, मरमर बहुत रुपया कमा। बात करें बाड़मेर में तेल की खुदाई करने वाली कंपनी कौन सी है? तो कैरन एनर्जी एंड जो है ओ एन जी सी। बात करें खनिज तेल के भंडार की दृष्टि से राजस्थान का महत्वपूर्ण जिला कौन सा है? तो भाई बाड़मेर है, ध्यान रखिए। बात करें बाड़मेर सांचौर क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? तो पेट्रोलियम के लिए। आगे बात करते हैं राजस्थान राज्य में मुख्यतः कोयले की किस्म पाई जाती है? तो लिग्नाइट कोयला पाया जाता है। आगे बात कर लेते हैं राजस्थान के एक शहर में पीले पत्थर की खान, इस पत्थर को जो है इसी शहर के नाम से जाना जाता है, तो ये जैसलमेर को ध्यान रखना। आगे अब हम जो है एंड की तरफ जा रहे हैं, थोड़े बहुत क्वेश्चन बचे हुए हैं, अभी देख लेते हैं। अच्छा, चौथ को बरवाड़ो है जो ध्यान रखिए, सीसा जस्ता की खान के लिए प्रसिद्ध है और ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है खनिजों में से। और आगे बात करें कौन सा खनिज है उर्वरकों के उत्पादन में काम लिया जाता है? तो ओ जिप्सम, ध्यान रखिए कौन सा जिप्सम। राजस्थान में जो है तांबे का विशाल भंडार कहाँ मिला है? तो खेतड़ी क्षेत्र झुंझुनू में। अच्छा, वो सब नहीं याद है था ना, क्योंकि जो है खेतड़ी झुंझुनू है वो तांबे के लिए काफ़ी प्रसिद्ध माना जाता है। आगे बात करें सोने की खोज राजस्थान में का कार्य है वो किस जिले में प्रगति पर है? तो बांसवाड़ा में प्रगति पर है। तो आज का ये तो हो गया लगभग, मैं गिनिया तो कौन सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन है जिसका जो थाने करवा दिया खनिजों से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे पिछले कई सालों में। तो I hope कि आपको जो ये वीडियो पसंद आया होगा और पसीनो आ गया भाई पसंद आयो है तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दो। और हाँ, अपने जितने भी मित्र हैं ना उन्हें प्लीज़ एक बार ये वीडियो शेयर कर दो, ताकि जो अधिक से अधिक मुझे स्टूडेंट मिले पढ़ाने के लिए और मेरा भी मोटिवेशन बना रहे और जिन जिसके लिए जो है आप लोगों के लिए मैं मैं और मेहनत करके अच्छा अच्छा कंटेंट आपको दे पाऊँ। और कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज ही सकते हैं। बाकी राजस्थान जिला दर्शन एक बार विजिट ज़रूर कीजिएगा आप, अगर आपने देख लिया है तो अच्छी बात है, नहीं देखा है तो अभी देख लो। और टेलीग्राम की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, नीचे जाकर आप चेक इन कर सकते हैं। वहीं आपको जो है राजस्थान जी के और दिल्ली पुलिस की जो है महत्वपूर्ण जो किताबें आपको कन्फ्यूज़ हो कन्फ्यूज़न पैदा कर रही है, उनमें से जो कुछ मैंने जो है महत्वपूर्ण बुकें हैं वो छांट कर आप लोगों को बताई है। अगर आपको वहाँ से कोई भी बुक पर जो है पसंद आती है तो वहाँ से आप ले सकते हैं। अच्छा, चलते हैं, अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहिए और अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। बाकी जय हिंद, वंदे मातरम।